मध्य प्रदेश में चुनावी साल में नेताओं का दूसरे दल से संपर्क करने या दल बदलने का सिलसिला शुरू हो गया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष kamalnath के इस बयान ने सनसनी फैला दी है कि बीजेपी के कई नेता उनके संपर्क में हैं। वहीं बीजेपी ने kamalnath पर पलटवार किया है और कहा है कि kamalnath का दर्द जायज है, सत्ता की कुर्सी जाने के बाद उनका दर्द सामने आते रहता है।
प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष kamalnath का कहना है कि विधायकों की कोई कीमत नहीं होती है, जमीनी नेताओं का वजन होता है। कांग्रेस की नजर जमीनी नेताओं पर है और कई जमीनी नेता कांग्रेस पार्टी के संपर्क में है। वैसे मध्य प्रदेश में बीजेपी हो या कांग्रेस, सभी अपने क्षेत्र के दिग्गजों को अपने पाले में लाने की जुगत में है। कांग्रेस ने तो दिग्विजय सिंह को प्रदेश की 65 सीटों पर पार्टी के समीकरण जीतने लायक बनाने की जिम्मेदारी सौंप दी है और दिग्गी ने अपना काम शुरू भी कर दिया है। उन्होंने बड़वानी में पिछले दिनों बीजेपी के आदिवासी नेता और पूर्व सांसद को कांग्रेस के पाले में लाने में सफलता भी प्राप्त कर ली है। उधर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष kamalnath के एक बयान से बीजेपी खेमे में चिंता बढ़ गई है। उन्होंने साफ कर दिया है कि बीजेपी के कई नेता उनसे संपर्क में हैं।
देखिए, विधायकों की कोई कीमत नहीं है कि वो आए जाएं। हाँ, ये बात कि ये विधायक है, ये ज्वाइन कर रहा है, मैं क्या करूंगा? मैं तो जो जमीन के नजदीक है, जो लोगों के नजदीक है, वो लोग का वजन है। हाँ, वो तो कह रहे हैं मुझे तारीख बताइए, हम यही करेंगे पीसीसी में, जैसे उस दिन यादविंदर सिंह ने किया था। हाँ, उन्होंने सब अपनी बात रखी।
उधर बीजेपी का कहना है कि kamalnath का दर्द सत्ता के जाने के बाद से ही कभी कभार सामने आते रहता है। इसमें कितनी सच्चाई है यह तो समय ही बताएगा।
मैं kamalnath जी आपको कहना चाहता हूं, बिल्कुल आपको सपना जरूर आया होगा या आता रहता है, क्योंकि आपको वो भय कि आपके लोग भाग गए और भी लगातार यही हो रहा है, आप अपने घर को संभाल नहीं पा रहे। भारतीय जनता पार्टी की चिंता मत करिए।
दरअसल कांग्रेस का फोकस उन 65 सीटों पर है जो कांग्रेस कई सालों से हार रही है। इन सीटों में से एक तिहाई सीटों पर कांग्रेस के पास प्रत्याशी तक का टोटा है। कांग्रेस के रणनीतिकारों ने इन सीटों पर बीजेपी की दूसरी पंक्ति के नेताओं पर नजर जमा ली है। इन नेताओं को टिकट का भरोसा देकर कांग्रेस अपने पाले में लाने की जुगत में है। यही वजह है कि बीजेपी खेमे में चिंता है। INH news के लिए भोपाल से मनीष कांजेन की रिपोर्ट।